हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? क्या सर्दियों के मौसम में आपके घर पर भी इस तरीके से आलू के पराठे बनाकर खाए जाते हैं? अच्छा, आलू के पराठे खाना किस किस को पसंद है मुझे कमेंट में लिखकर आप ज़रूर बताना। भाई मेरे तो फेवरेट है। तो आज मैं बताऊंगी आपको अपने तरीके से आलू के पराठे बनाना, जो कि खाने में आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे, मुझे ऐसा लगता है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हो इस रेसिपी को। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, उबले हुए आलू लेना है, उनका छिलका छिलका निकालने के बाद आपको यहाँ पर इनको अच्छे से हाथों से फोड़ना है। तो मैश या ग्रेट नहीं करना, बिल्कुल भी आपको अच्छे से हाथों से फोड़ना है। छोटे छोटे टुकड़े रहने चाहिए आलू के। यहाँ पर मैंने गैस ऑन करके पैन रखा है और डेढ़ सौ ग्राम के लगभग इसमें मावा डाल दिया है, कच्चा मावा है। तो मावे को हम भून लेंगे जब तक कि बिल्कुल लाल नहीं हो जाए पूरी तरीके से, वो छोटी छोटी इसमें डीमरी सी ना पड़ जाए। तो यहाँ पर घी वगैरह कुछ नहीं डालें, क्योंकि मावे में तो अपना ही घी होता है। गैस की फ्लेम स्लो करके भूनना है। भुनने में आपको यहाँ ढाई से तीन मिनट लगभग टाइम लग जाएगा और मावा आपका कुछ इस तरीके से भुन जाएगा। घी जो होता है ना वो पूरी तरीके से रिलीज़ कर देगा, छोटी छोटी इसकी डिमरी पड़ जाएंगी। तो बस आपको यहाँ पर गैस की फ्लेम ऑफ कर देना है, इससे ज़्यादा इसको कुक ना करें वरना ये जल जाएगा। अब आपको यहाँ पर गैस ऑन करके वापस से पैन या कढ़ाई रखना है और उसके अंदर एक चम्मच घी डाल देना है। घी को गर्म होने देना है। वैसे घी की जगह आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो, बट एक चम्मच ही तो घी डालना है। तो मैं सजेस्ट करूँगी आप घी में ही बनाएं तो और अच्छा टेस्ट आएगा आपकी रेसिपी में। अब आपको यहाँ तीन मीडियम साइज़ की प्याज लेनी है, उनको बारीक काट के यहाँ पर हल्का सा कच्चा पनी निकालना है, मतलब सोट ही कर लेना है। तो प्याज को इस तरीके से ना भूनें जैसे कि सब्जी के लिए भूनते हो, थोड़ा सा उसका कच्चापन निकल जाए प्याज का। तो दो तीन हरी मिर्च ले लें, दो तीन लाल मिर्च ले लें। अदरक लहसुन को मैंने यहाँ पर खल्लड़ में कूट के लिया है, आप चाहो तो कद्दूकस करके भी ले सकते हो। और इन सभी चीज़ों का कच्चा पनी निकालना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल ना भूनें। दोस्तों मैं एडिटिंग करते टाइम मुझसे क्लिप जो है वो डिलीट हो गई थी। मैंने यहाँ किशमिश और काजू ऐड किए। काजू का कलर सुनहरी सा हो जाए, किशमिश जो है थोड़ी थोड़ी फूली हो जाए, तो आठ दस काजू ले लें, दस बारह किशमिश ले लें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है स्टफिंग में। अब आपको गैस की फ्लेम स्लो करके लाल मिर्च का पाउडर डाल देना है। और जब लाल मिर्च इस तरीके से भुन जाए ना, मतलब यहाँ आधा मिनट भी नहीं लगेगा आपका टाइम, अच्छे से तुरंत के तुरंत भुन जाती हैं। उसके तुरंत बाद ही आप आलू को डाल दें जो कि हमने हाथों से तोड़ के रखे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स करते चले जाएं तो एकदम बढ़िया स्टफिंग को यहाँ कलार लें। करीब तीन चार मिनट के लगभग टाइम लगेगा। गैस की फ्लेम ऑफ करने के बाद हरा धनिया इसमें डाल के अच्छे से मिक्स करें। इससे क्या होता है, हरे धनिया की खुशबू बनी रहती है। मैंने गैस ऑन करके वापस एक पैन रखा है, इसमें एक चम्मच धनिया डाल दिया साबुत, एक चम्मच छोटी जीरा और एक चम्मच छोटी ही सौंफ डाली है। धनिया की क्वांटिटियाँ थोड़ी डबल लेनी होती है। सभी को जब तक भून लें जब तक इनमें से खुशबू ना आ जाए और थोड़ी चटपट की आवाज़ ना आ जाए। उसके बाद दो चुटकी इसमें हींग डाल दें गरम गरम में ही, तो हींग भी हमारी अच्छे से भून जाएगी, फिर इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर स्टफिंग को मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया, ठंडी हो चुकी है लगभग। उसके बाद आपको यहाँ क्या करना है, हाथों से मेड़ के डालना है, मतलब क्रश करते हुए दरदरा आपको धनिया का पाउडर डालना है, यहाँ पर जीरे का भी और सौंफ का भी, या फिर आप इस तरीके से यहाँ इनको खल्लड़ में कूट के भी डाल सकते हो, मिक्सी में चला के भी पाउडर बना सकते हो। बचे कुचे को पाउडर बना के रख देना, खराब बिल्कुल नहीं होता है। जब कभी भी आप पराठे बनाओ ना तो इस तरीके से भून के मसाला डालना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मावा जो हमारा है ना उसको भी इसमें डाल देना है और टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर नमक डाल देना है।
तो यहाँ पर नमक डालने के बाद अच्छे से अब आप मिक्स कर लें। नमक पहले ना डालें, क्योंकि हम आलू के पराठे बना रहे हैं, नमक डाल देंगे तो आलू हमारे जो है सेलाएँगे। फिर हम पराठे में स्टफिंग को भरेंगे ना तो फिर पराठे जो आपके फटेंगे। तो नमक आपको सबसे एंड में डालना है जब आपका मसाला पूरी तरीके से ठंडा हो जाए। यहाँ पर मैंने आटा छान के लिए आई थी, गेहूँ का आटा है, उसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और आपको यहाँ पर थोड़ी सी अजवाइन डालना है, क्योंकि पराठे में अजवाइन जो अच्छी लगती है। और एकदम बढ़िया इसमें मोन डालना है आपको तो ज़्यादा नहीं, एक बड़ी चम्मच के लगभग मोन डाल दें, क्योंकि तीन, साढ़े तीन कटोरी के लगभग मेरा ये गेहूँ का आटा होगा यहाँ पर। तो अब आपको यहाँ पर मोन को इसमें अच्छे से मिक्स कर देना है। इससे क्या होता है, पराठे थोड़े क्रिस्प हो जाते हैं और एकदम बढ़िया बेलने में दिक्कत नहीं आती है। अब ठंड का मौसम है तो मैंने पानी जो है गर्म कर लिया था, जिससे क्या होगा एकदम बढ़िया आटा लोचदार मेरा लगकर तैयार हो जाएगा। वरना क्या होगा, आटा कल्डा कल्डा ईठा ईठा सा हो जाता है, फिर पराठे अच्छे से भर नहीं पाते हैं। तो गर्म पानी में ही आटा लगाएँ, आटे को थोड़ी देर रेस्ट पे रखें, उसके बाद एक लोई ले लें और पराठे तो आपको पता ही है कैसे बनाने होते हैं। तो अच्छे से बेल लेना है और स्टफिंग कम ज़्यादा जैसी आप पसंद करो वैसे भर सकते हो। हमारे यहाँ तो खूब भर भर के खाई जाती है, मतलब आलू के पराठे इस तरीके से बनाए जाते हैं, लगता ही है कि कचौड़ी खा रहे हैं क्या, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो बस इस तरीके से चुन्नट पाड़ लें, एक्स्ट्रा आटा जो है ना इसको निकाल देना आप, और फिर अच्छे से यहाँ इस तरीके से दबाते हुए इसको मैं हाथों से कर रही हूँ ना, हथेली और दो उंगली की मदद से ऐसे कर लेना। इससे क्या होता है, स्टफिंग इक्वली सभी दूर हो जाती है, तो बहुत टेस्टी लगता है पराठा। परतन लगाए, पराठे को बेल लें, आलू का पराठा है तो थोड़ा सा मोटा बेलें। और हाँ दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी या फिर मेरी मेहनत पसंद आए थोड़ी सी भी इनफेक्ट, तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो। बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिला करेंगे और आप मेरी सभी वीडियोस को देख सकोगे। दोस्तों और परिवार वालों के साथ शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। और हाँ, मुझे कमेंट में लिखकर बताना आपको रेसिपी कितनी पसंद आई और कब आप अपने घर पे बना रहे हो। तो पराठे को गर्म तवे पे डालना है और हाँ, लोहे के तवे पे ही बनाना तो एकदम कुरकुरा पराठा बनेगा। थोड़ा थोड़ा ऑयल या घी लगाते हुए आप अच्छे से यहाँ पर सेक लें तो एकदम टेस्टी पराठे हमारे बनकर तैयार हैं। खाने में बड़े ही टेस्टी लगते हैं। मैं एक पराठा आपको यहाँ पर इस तरीके से बता देती हूँ। हाथ जल रहे थे, काफ़ी गरम गरम था ना, देख सकते हो धुआँ भी निकल रहा है। वो स्टफिंग कितनी अच्छी लग रही है, इसमें काफ़ी भर भर के डाली है, पराठा बेलने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दही के साथ बनाइए, खाइए, एंजॉय कर रही है। जल्दी मैं मिलूंगी कल। Bye, take care.